Welcome to KAUR CLASSES students. आज हम एक अपडेशन लेकर आए हैं जो इग्नू ने अभी साइट पे डाली है। सबसे पहले तो आपके साथ शेयर करेंगे कि जो स्टूडेंट्स के एग्ज़ाम्स के रिज़ल्ट 2020 दिसंबर 2020 एग्ज़ाम्स के रिज़ल्ट नहीं आए थे, उनके लिए एक अपडेशन दोबारा से आई है कि आपके रिज़ल्ट आ चुके हैं, लेकिन ये जो अपडेशन है वो 18 जून 18 जून की है। लेकिन फिर भी हम आपके साथ एक बार शेयर कर लेते हैं क्योंकि हमने पिछली वीडियो में इसे शेयर नहीं किया था। दिसंबर 2020 एग्ज़ाम रिज़ल्ट में देखिए ये 18 जून के जस्ट का जो स्टेटस है डाला हुआ है। तो कुछ स्टूडेंट्स जिनके रिज़ल्ट अभी जिन्होंने चेक नहीं किया है वो यहाँ पे अपना रोल नंबर, एनरोलमेंट नंबर डाल के रिज़ल्ट जो है अपना चेक कर सकते हैं। एक ये अपडेशन थी, उसके साथ साथ एक दूसरी अपडेशन जो है रिवैल्यूएशन को लेकर है कि रिवैल्यूएशंस का रिज़ल्ट कुछ स्टूडेंट्स का आ चुका है लेकिन कुछ स्टूडेंट का अभी नहीं आया था। इग्नू की तरफ से ये बताया गया है कि रिवैल्यूएशन के रिज़ल्ट के लिए अभी बहुत टाइम लगेगा। देखिए पे लिखा हुआ है रिवैल्यूएशन रिज़ल्ट दिसंबर, रिवैल्यूएशन दिसंबर 2020। तो देखिए यहाँ पे ये भी 18 जून का ही स्टेटस है। बहुत सारे स्टूडेंट्स का रिज़ल्ट अभी नहीं आया था क्योंकि, और उसके साथ ही इग्नू ने ये भी बताया है कि अभी बहुत सारे रिज़ल्ट अभी बाकी हैं जिसके लिए अभी बहुत टाइम भी लग सकता है, लेकिन बहुत सारे रिज़ल्ट आ भी चुके हैं। तो यहाँ पे इसमें बहुत सारे अठारह जून को बहुत सारे कोर्सेज़ के रिज़ल्ट जारी किए हैं रिवैल्यूएशन के, जिसमें जो आपके स्टूडेंट्स को लग रहा था कि अभी जो हमारे एग्ज़ाम रिज़ल्ट आए हैं उसमें नंबर, रिक्वायरमेंट नंबर जो जिसकी अपेक्षा थी उससे कम आए हैं, तो उन स्टूडेंट्स ने रिवैल्यूएशन फॉर्म भरा था। लेकिन कुछ स्टूडेंट्स के जो रिज़ल्ट आए हैं वो जो उन्होंने नंबर देखे थे कि उनके नंबर बढ़े, कुछ स्टूडेंट्स के नंबर कम भी आए हैं रीचेकिंग के बाद और कुछ स्टूडेंट्स के नंबर बढ़े भी हैं। तो यहाँ पे आप जिन स्टूडेंट्स के अभी नहीं चेक हुए, रिवैल्यूएशन रिजल्ट नहीं आया, वो यहाँ पे एनरोलमेंट नंबर डाल के अपना रिवैल्यूएशन रिजल्ट अपना चेक कर सकते हैं। इसके साथ दूसरा region centre, Delhi region centre से एक अपडेशन आई है, वो हम आपके साथ एक बार शेयर कर लें। तो दिल्ली रीजन सेंटर 3 रीजनल सेंटर की साइट पे अगर आप, जिनका रीजनल सेंटर दिल्ली 3 है, उन्होंने देखिए यहाँ पे इवेंट्स में एक सेक्शन अभी 18 जून को इसकी अपडेशन आई थी, M A A N F P D P G D F S Q M और उसके अलावा बी बी ए, और उन्होंने वाइवा वॉइस एग्ज़ाम दिसंबर 2020 सेशन जो जून का सेशन है उसके रिगार्डिंग उन्होंने एक न्यूज़ जारी करी है। तो देखते हैं इसमें क्या है। तो ये जो न्यूज़ है उसमें ये बताया गया है कि आपके बहुत सारे ऐसे कोर्सेज़ हैं जिन स्टूडेंट्स के एम ए एन है, P G D I S है, बी बी ए है, उनका, उनके बारे में ये बताया गया है कि वाइवा वॉइस एग्ज़ाम दिसंबर 2020 का उन्होंने एक ज्वाइन विद गूगल मीट, तो यहाँ पे उन्होंने एक प्रोग्राम जारी किया है। देखिए यहाँ वाइवा वॉइस के लिए और देखिए वेरियस कोर्सेज यहाँ पे लिखे हुए हैं टेबुलर फॉर्म में, वेरियस कोर्सेज और एनरोलमेंट नंबर स्टूडेंट्स के हैं, उनके नाम हैं, किस दिन उनको बुलाया गया है, किस दिन का है, जैसे 21 जून डेट है, 21 जून को देखिए यहाँ पे बीबीए स्टूडेंट्स का है और PG D L A N viva voce है, और उसके बाद P G D I S viva voce और एम ए एन, इन सभी स्टूडेंट्स के 21 जून को जो वाइवा वॉइस होने हैं उनका टाइम देखिए यहाँ पे दिया गया, किसी को चार बजे बुलाया गया है, किसी को ग्यारह बजे, साढ़े ग्यारह बजे, पौने बारह, दो बजे, ढाई बजे। देखिए यहाँ पे अलग अलग टाइमिंग दी गई है, उसी टाइम के हिसाब से स्टूडेंट्स को जाके अपना वाइवा देना होगा। तो ये एक बड़ी न्यूज़ थी जिन स्टूडेंट्स का जो रीजनल सेंटर है दिल्ली थ्री है, उनके लिए बड़ी खबर थी। तो आज की जो न्यूज़ है, तीन न्यूज़ हैं कि एक तो आपका वैल्यूएशन रिजल्ट जिन स्टूडेंट्स का अभी तक नहीं आया वो अपना चेक कर सकते हैं, री रजिस्ट्रेशन भी दोबारा से शुरू कर दी गई है। उसके अलावा एग्ज़ाम रिजल्ट्स आप चेक कर सकते हैं, अठारह जून को आपका नया अपडेशन आया था, बहुत सारे कोर्सेज़ के रिजल्ट्स आ चुके हैं, आप चेक कर लीजिए। और उसके अलावा दिल्ली सेंटर जो regional Delhi three regional centre है, उन्होंने वाइवा वॉस के लिए स्टूडेंट्स को, वेरियस कोर्सेज के स्टूडेंट्स को देखिए यहाँ पे टेबल है, आप यहाँ पे इस लिस्ट में जो लिस्ट जारी करी गई है, इस लिस्ट में आप अपना नाम, एनरोलमेंट नंबर चेक करके अपना टाइम चेक कर सकते हैं। डेट सभी कोर्सेज के लिए सेम है, इक्कीस जून। तो आज की ये तीन बड़ी खबरें थी और आपके साथ शेयर करनी ज़रूरी थी क्योंकि हमने पिछली वीडियो में इसे शेयर नहीं किया था। आ, मिलेंगे किसी अगली न्यूज़ के साथ, तब तक देखते रहिए channel KAUR CLASSES। Thank you.